दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे केदारनाथ यात्रा दो हज़ार तेईस के बारे में। अगर आप इस साल केदारनाथ की यात्रा बना रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो में सारी जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों केदारनाथ यात्रा भारत के सबसे पवित्र तीर्थों में से एक है। दोस्तों केदारनाथ मंदिर भारत की बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है और ऐसा माना जाता है कि इस पवित्र मंदिर में भगवान शिव जी की पूजा करने से तीर्थ यात्रियों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। ये समुद्र तल से तीन हजार पाँच सौ चौरासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। दोस्तों केदारनाथ मंदिर तक पहुंचने के लिए एक कठिन यात्रा करनी पड़ती है क्योंकि नवंबर से मार्च तक सर्दियों के महीनों में भारी बर्फबारी होती है, इसलिए केदारनाथ मंदिर में हर साल केवल सीमित समय के लिए ही पहुंचा जा सकता है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इस साल दो हजार तेईस में कब मंदिर का कपाट खोलेगी। दोस्तों यदि आप केवल chardham यात्रा या यहाँ तक कि केदारनाथ मंदिर की योजना बना रहे हैं तो आपको मंदिर के खुलने की तारीख जानने की जरूरत है। केदारनाथ मंदिर के खुलने की तिथि अक्षय तृतीया पर निर्भर करती है। अक्षय तृतीया या आखातीज वैशाख महीने में शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है। अक्षय तृतीया का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। हर साल इस दिन के आधार पर केदारनाथ मंदिर के पुजारी केदारनाथ मंदिर के कपाट खुलने की तिथि घोषणा करते हैं। दोस्तों इस साल दो हजार तेईस में केदारनाथ मंदिर छब्बीस अप्रैल को मंदिर का कपाट खोलेगा। इस दिन से chardham यात्रा अगले छह महीने तक चलेगा। दोस्तों अगर केदारनाथ यात्रा दो हजार तेईस में अपनी योजना कैसे बनाए इसके बारे में चलिए जानते हैं। दोस्तों उत्तराखंड में chardham यात्रा का गठन करने वाले अन्य जिन मंदिरों के विपरीत केदारनाथ मंदिर तक पहुंचने के लिए मोटर योग सड़क के माध्यम से नहीं पहुंचा जा सकता है। दोस्तों केदारनाथ मंदिर तक पहुंचने के लिए लगभग सोलह किलोमीटर की कठिन यात्रा करनी पड़ती है। दोस्तों ऐसे तो तीर्थ यात्रियों को केदारनाथ मंदिर तक पहुंचने के लिए दो रास्ते हैं, या तो सोलह किलोमीटर की ट्रैक करना पड़ता है या तो फाटा हेलीपैड से उपलब्ध हेलीकॉप्टर सेवा से पहुंचा जा सकता है। दोस्तों अगर आप सड़क मार्ग से आना चाहते हैं तो सड़क मार्ग देखे तो भारत देश भर से तीर्थ यात्री हर साल इस पवित्र यात्रा को अंजाम देते हैं। उत्तराखंड के बाहर से यात्रा करने वालों के लिए दिल्ली आधार के रूप में कार्य करता है, जहां से केदारनाथ पहुंचने के लिए ऋषिकेश से रुद्रप्रयाग की यात्रा करते हैं। केदारनाथ की यात्रा सही मायने में हरिद्वार या ऋषिकेश से आरंभ होती है। हरिद्वार देश के सभी बड़े और प्रमुख शहरों से रेल द्वारा जुड़ा हुआ है। दोस्तों हरिद्वार तक आप ट्रेन से आ सकते हैं। यहाँ से आगे जाने के लिए आप चाहें तो टैक्सी बुक कर सकते हैं या बस से भी जा सकते हैं। यदि आप केदारनाथ के लिए सड़क मार्ग से यात्रा करना सोच रहे हैं तो दोस्तों ऋषिकेश सामान्य बिंदु होगा। ऋषिकेश से केदारनाथ दो सौ तीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों गौरीकुंड अंतिम बिंदु है जो सड़क मार्ग से जुड़ा हुआ है। गौरीकुंड से केदारनाथ की ट्रैक सोलह किलोमीटर है। दोस्तों गौरीकुंड पहुंचने के लिए आप देहरादून या हरिद्वार ऋषिकेश से बसों का विकल्प चुन सकते हैं। दोस्तों राज्य परिवहन की बहुत सारी बसें और साथ ही निजी तौर पर डिलक्स और वोल्वो बसें इस गतियों के बीच चलती है। दोस्तों या तो गौरीकुंड पहुंचने के लिए आप कैब टैक्सी किराए पर ले सकते हैं। दोस्तों यदि आप हेलीकॉप्टर द्वारा केदारनाथ यात्रा करना चाहते हैं तो दोस्तों केदारनाथ मंदिर तक पहुंचने का सबसे सुविधाजनक और तेज तरीका हेलीकॉप्टर से है। केदारनाथ यात्रा हेलीकॉप्टर द्वारा देहरादून से उपलब्ध है। दोस्तों देहरादून से केदारनाथ यात्रा हेलीकॉप्टर लागत लगभग पाँच हजार प्रति व्यक्ति है। आप हेलीकॉप्टर द्वारा केदारनाथ पहुंचने के लिए फाटा से उपलब्ध हेलीकॉप्टर से शटल सेवा का विकल्प चुन सकते हैं। दोस्तों फाटा से केदारनाथ मंदिर के लिए शटल सेवा की लगन लगभग पच्चीस सौ रूपए एक तरफा यात्रा और राउंड ट्रिप के लिए पाँच हजार रूपए है। दोस्तों केदारनाथ के मंदिर का कपाट रोजाना प्रातः सात बजे खुलता है। सुबह शिवलिंग को स्नान कराकर घी से अभिषेक किया जाता है, फिर दियो और मंत्र जप कर साथ ही आरती की जाती है। दोस्तों तीर्थ यात्री आरती में शामिल होने और दर्शन करने के लिए सुबह गर्भगृह में प्रवेश कर सकते हैं। दोस्तों दोपहर एक से दो बजे तक एक विशेष पूजा होती है, जिसके बाद मंदिर के कपाट विश्राम के लिए बंद कर दिए जाते हैं। दोस्तों शाम पाँच बजे मंदिर के कपाट एक बार फिर से दर्शनार्थियों के लिए खोल दिए जाते हैं। शाम साढ़े सात बजे से साढ़े साढ़े आठ बजे तक एक विशेष आरती होती है, जिसके दौरान भगवान शिव जी की पांच मुख्य प्रतिमा के विधिवत श्रृंगार किया जाता है। भक्तगण केवल दूर से इसका दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों रात्रि साढ़े आठ बजे मंदिर के कपाट दर्शन के लिए बंद कर दिए जाते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो इतना ही था। अगर वीडियो पसंद नहीं है तो वीडियो कर दीजिए like, share, subscribe and comment के नीचे हर हर mahadev. और चलिए मिलते हैं एक नए शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर।